Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ पोहा का बहुत ही चटपटा क्रंची स्नैक। तो जब भी आपको कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है या फिर मूवी देखते हुए आपको कुछ हल्का सा खाने का मन कर रहा है तो आप इस स्नैक को 10 मिनट में बना करके पूरी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। सभी को ये बहुत पसंद आएगा। बनाने का तरीका भी बहुत ही सिंपल सा है, फटाफट है। तो चलिए बनाना बताती हूँ कैसे बनाना है। इस स्नैक को बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप पोहा। पोहा को हम चेक कर लेंगे, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं होना चाहिए। और एक कॉटन के कपड़े से साफ़ कर लीजिए ताकि कोई भी धूल मिट्टी हो वो निकल जाए। उसके बाद हमें पोहा को फ्राई करना है। तो ऑयल गर्म होने के लिए रखिए और गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। ऑयल आपका मीडियम गर्म होना चाहिए। पोहा को मैंने एक छन्नी में डाला और छन्नी को हम उठाकर ऑयल में डाल देंगे। चम्मच से अलट पलट करेंगे और पोहा आपका अच्छे से फ्राई हो जाता है। इस तरीके से हम छन्नी में डाल के फ्राई करते हैं ना तो ऑयल हमारा एकदम साफ़ सुथरा रहता है और निकालने में हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट पोहा को ऑयल में डालकर फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इससे क्या होता है कि जब तक आप आराम आराम से पोहा को निकालोगे ना ऑयल से जलने लगता है, इसलिए मैंने छन्नी में डायरेक्ट डाल करके फ्राई किया हुआ है। तो दो बार पोहा को फ्राई कर लेते हैं। तो ये पोहा हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसे एक बाउल में मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इस तरीके से आप पोहा फ्राई करते हो ना, एकदम कुरकुरा और बहुत ही बढ़िया फ्राई हो जाता है। फिर मैंने ले लिया है मूंगफली। तो एक कप मूंगफली लिया है और इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो मीडियम फ्लेम रखिएगा और दो तीन मिनट में आपकी मूंगफली फ्राई हो जाएगी। चम्मच से हम इसे मिक्स करते हुए फ्राई कर लेंगे। जैसे ही आप देखो हल्का सा क्रैश हो गई है मूंगफली, कलर डार्क हो चुका है, इसे हम ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं। डायरेक्ट हम इसे फ्राई किए हुए पोहे में ऐड कर देंगे। साथ में मैंने लिया है यहाँ पर एक कप दलिया। तो मैंने पोहा, मूंगफली और दलिया की क्वांटिटी बराबर रखा है, आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। दलिया को भी हमें फ्राई करने की ज़रूरत है तो तीन चार मिनट तक मिक्स करते हुए हम दलिया को फ्राई कर लेंगे। जैसे ही आप देखो कि दलिया का कलर चेंज हो गया है, लाइट ब्राउन कलर आ चुका है, इसे भी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद मैंने ले लिया है यहाँ पर करी पत्ता। हमारे इस स्नैक में करी पत्ते का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो करी पत्ता को भी हमें फ्राई कर लेना है। ध्यान रखिएगा अच्छे से इसे फ्राई करेंगे। अगर करी पत्ता आपका सॉफ्ट रहेगा ना तो स्नैक अच्छा नहीं बनता है। हमें करी पत्ते को एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये करी पत्ता बढ़िया से फ्राई हो चुका है, इसे भी मैं ट्रांसफ़र कर देती हूँ।
अब हम इसमें फ्राई कर लेते हैं हरी मिर्ची। तो मैंने यहाँ पर 10 हरी मिर्ची को पतले स्लाइस में चॉप करके और फ्राई किया हुआ है। हरी मिर्ची को भी हमें अच्छे से फ्राई करना है ताकि हरी मिर्ची सारा जूस निकल जाए और एकदम क्रिस्पी हो जाए। ये देखिए काफ़ी क्रिस्पी हो चुकी है। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो सभी चीज़ हमने ये फ्राई कर लिया है। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से अगर आप इस स्नैक को बनाते हो तो ये बहुत ही जल्दी से बनता है और खाने में बहुत ही चटपटा लगता है। तो बढ़िया से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बाकी की चीज़ें। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक चम्मच हल्दी पाउडर। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देते हैं एक चम्मच भर करके अमचूर पाउडर, जिसे कि खट्टा फ्लेवर आएगा। इसी के साथ एक चम्मच जीरा पाउडर लिया है मैंने, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ जाएगी। और साथ में ले लिया है मैंने एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, हमने हरी मिर्ची यूज़ किया है, इस बात का भी ध्यान रखेंगे। इसी के साथ मैंने लिया है एक चम्मच काली मिर्च पाउडर यानी ब्लैक पेपर। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच काला नमक। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ एक चम्मच चाट मसाला, जिससे कि बहुत ही बढ़िया एकदम चटपटा फ्लेवर आएगा। साथ में लिया है मैंने एक चम्मच नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा कर सकती हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और आपका ये 10 मिनट में बनने वाला स्नैक तैयार है। मूवी देखते हुए आप इसे गर्मा गर्म इंजॉय कर सकते हो। बहुत ही ये बढ़िया लगेगा और सभी को बहुत पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद ज़रूर आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों को एक नई रेसिपी में। Bye guys.